नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका अपने Hindi की क्लास में। तो बच्चों आज की जो आज की जो क्लास है वो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। मज़ेदार के साथ साथ ये क्लास आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है परीक्षा की दृष्टि से। तो बच्चों आज का जो टॉपिक है वो है रस। क्या है रस? जूस जो हम लोग पीते हैं, ठीक है। तो जूस जब बनता है तो आप क्या देखते हो कि ढेर सारे फलों को, सब्जियों को क्या किया जाता है, उसका उसको निचोड़ा जाता है, मिक्सर ग्राइंडर में उसको डाल के उसको निचोड़ के उसका रस निकाला जाता है। ऐसे ही बनता है जूस, ठीक है। तो वही है, वही रस है। Hindi साहित्य में क्या होता है कि कोई पंक्ति हो, दोहा हो, चौपाई हो, उसको तोड़ मरोड़ के निचोड़ के उसका रस निकालना, अर्थात उससे खुशी, विभिन्न प्रकार के भावों की, भाव जो होता है भाव, ठीक है, विभिन्न प्रकार के भावों को लेना, यानी पंक्ति को पढ़ के उस पंक्ति से क्या फील हो रहा है हमें, उसको क्या करना, लेना, ठीक है। तो देखिए रस का क्या है, पहले समझते हैं रस का शाब्दिक अर्थ। जैसे हम आपको बोले निचोड़, किसी पंक्ति का निचोड़ क्या कि वो पंक्ति कहना, उस पंक्ति से क्या फील हो रहा है मुझे, उस दोहे को पढ़ के क्या फील हो रहा है, वही रस है, ठीक है। क्या कह रहा है, कविता, कहानी या नाटक, ठीक है, कविता, कहानी या नाटक। Hindi Hindi साहित्य को जब हम लोग पढ़ते हैं बच्चों तो क्या है कब कि उसमें हम लोग कविता कहानी क्या करते हैं पढ़ते हैं, तो हम लोगों को एक भाव की अनुभूति होती है, ठीक है। को पढ़ते या देखते समय, आजकल आजकल क्या चल रहा है सिनेमा में, सिनेमा में भी क्या है, कभी-कभी कहानियाँ या आप स्टैंड अप कॉमेडी या फिर ऐसे पोइट्री देखते होगे, पोइट्री सेशन, तो यही है, देखता है, उसे वो देख के पढ़ के क्या हो रहा है, जो भाव हृदय में उत्पन्न होते हैं, आते हैं, उसकी अनुभूति को Hindi रस, Hindi साहित्य में क्या कहते हैं बच्चों, रस कहते हैं, ठीक है, रस के नाम से जाना जाता है, ठीक है। यानी कविता, कहानी या नाटक को पढ़ते या देखते समय हृदय में जो भाव उत्पन्न होता है, जिस भाव की अनुभूति होती है, उन्हें क्या कहते हैं बच्चों, Hindi साहित्य में रस के नाम से जाना जाता है, ठीक है। रस को काव्य की आत्मा कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, बिन रस के काव्य जो है वो अधूरा है, ठीक है। रस को काव्य की आत्मा कहते हैं, ठीक है। रस का सर्वप्रथम उल्लेख किसने किया था बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, भरत मुनि, ठीक है। भरत मुनि क्या थे?
भरत मुनि क्या है, ये इन्होंने अपनी ग्रंथ में, उनकी ग्रंथ का नाम क्या है, नाट्य शास्त्र। ये नाटक लिखा है, यहाँ सही कहे, यहाँ देखिए यहाँ सही लिखा हुआ है नाट्य शास्त्र। इन्होंने ग्रंथ लिखा था, किसने, भरत मुनि ने। कौन सा, नाट्य शास्त्र। उसमें उन्होंने रस का क्या किया था, सर्वप्रथम उल्लेख किया था, ठीक है। और ये जो नाट्य नाट्य शास्त्र है ये आपका संगीत से भी जुड़ा हुआ है, ठीक है, ये याद रखिएगा। रस का सर्वप्रथम उल्लेख किसमें हुआ है बच्चों, भरत मुनि के ग्रंथ नाट्य शास्त्र में हुआ है, ठीक है। चलिए अब रस के प्रकार, रस कितने प्रकार के हैं, नौ। अर्थात कि काव्य में, में जब हम लोग काव्य को पढ़ते हैं तो नौ प्रकार के भावों की जो भाव है उसकी हम लोगों को क्या होता है, अनुभूति होती है। नौ प्रकार के भाव हैं जिन जे, जो काव्य को पढ़ के हम लोग को क्या होता है, अनुभूति होती है, ठीक है। जबकि भरत मुनि ने अपने नाट्य शास्त्र में रस का तो उल्लेख किया है, लेकिन कितने रसों का बच्चों, केवल आठ रसों का, ठीक है। जबकि होते नौ रस हैं, लेकिन भरत मुनि ने अपने नाट्य शास्त्र में कितने रसों का उल्लेख किया है, आठ रसों का उल्लेख किया है। वे रस कौन कौन से हैं, श्रृंगार है, हास्य है, करुण, रौद्र, वीर, विभत्स, भयानक, अद्भुत। ये आठ रस का इन्होंने अपने नाट्य शास्त्र में, ग्रंथ में क्या किया है, वर्णन किया है। <coughs> इन्होंने शांत रस को नहीं माना है, ठीक है। किस रस को उन्होंने छोड़ा है, शांत रस को। नौ रस यानी ये आठ रस, नौवां क्या है, शांत रस, ठीक है। ये आठ रसों को इन्होंने क्या माना है, अपने नाट्य शास्त्र में इन्होंने वर्णित किया है। वहीं नौवां रस शांत रस को इन्होंने रस नहीं माना है, ठीक है। फिर एक कवि आते हैं सूरदास, ठीक है, एक कवि हैं Hindi कवि सूरदास, ठीक है। सूरदास के अनुसार रस ग्यारह, इन्होंने कितने रस को माना है, ग्यारह रस। रस होते हैं नौ, ठीक है, लेकिन भरत मुनि कितना माने हैं, आठ माने हैं। किस रस को छोड़े हैं, शांत रस को छोड़े हैं। वही सूरदास जो कवि हैं वो कितने रस को माने हैं, ग्यारह रस को मानते हैं। जिन उन उनमें दसवां रस क्या है बच्चों, नौ रस तो यही हो गया शांत रस, दसवां रस है वात्सल्य। दसवां रस क्या है जो सूरदास ने जोड़ा है वो क्या है, वात्सल्य। और ग्यारहवां भक्ति रस, या अर्थात वात्सल्य और भक्ति रस को सूरदास ने क्या किया है, ग्यारह, दसवां और ग्यारहवां रस माना है, ठीक है। चलिए।
अब आपको समझ में आया ना रस के, अगर पूछे, अब तो ये बहुत बड़ा, बहुत कंफ्यूजन हो गया आपको कि <clears throat> Bharat मुनि के अनुसार आठ रस हैं, ठीक है, फिर उसके बाद Hindi साहित्य में नौ रस माना गया है, ठीक है, उसके बाद सूरदास जी ग्यारह रस मानते हैं। अगर एग्जाम में, अगर परीक्षा में पूछ दे कि रसों के प्रकार बताइए तो हम लोग क्या लिखेंगे, क्या सही करेंगे? तो बच्चों आप ये सही करोगे, रस के नौ प्रकार होते हैं, ठीक है। ये आपको समझने के लिए था कि इन्होंने अपने अपने हिसाब से रस माना है, लेकिन Hindi साहित्य में कितने प्रकार के रसों को माना गया बच्चों? नौ प्रकार के। तो अगर <clears throat> प्रश्न में पूछे कि रस के कितने प्रकार हैं तो आप क्या करोगे, केवल नौ रस लिखोगे, ठीक है। और अगर अगर लिखता है कि भरत मुनि के अनुसार तो आठ रस, और वहीं पे पूछ दे सूरदास के अनुसार रस कितने होते हैं तो ग्यारह। कौन कौन से हैं? दो और कौन उन्होंने जोड़ा? वात्सल्य और भक्ति रस, ठीक। चलिए अब क्या है रस के तत्व, कितने तत्वों से मिलके क्या बना है? रस बना है। जो हम लोग जूस पीते हैं वो कितने कितने चीजों से मिलकर बना है, वही है, ठीक है। तो क्या है इनकी संख्या? चार है, यानी चार ऐसे तत्व हैं जिनसे मिलके क्या बना है? रस बना है। Hindi साहित्य का रस बना है। जैसे हम लोग अगर मिक्स <clears throat> vegetable mix vegetable या मिक्स फ्रूट जूस पीते हैं तो क्या होता है, ढेर सारे वेजिटेबल या फ्रूट्स मिक्स होके बनते हैं, ठीक है। तो वैसे ही Hindi साहित्य में जो रस बनते हैं उनमें कितने तत्व को मिलाया गया है? चार तत्व को मिलाया गया है। वे चार तत्व कौन से हैं बच्चों? पहला है स्थायी भाव, ठीक है। पहला जो तत्व Hindi साहित्य में मिलाया गया है रस बनाने के लिए वो क्या है? स्थायी भाव है, ठीक है। क्या है स्थायी भाव? जो भाव हमारे अंदर जन्म से होते हैं, भाव फीलिंग, ठीक है, वो क्या होता है हमारे अंदर है। खुश रहना, हंसना, किसी चीज को देख के दुख होना, डरना, ये सब क्या, ये सारे भाव जो हैं वो हमारे अंदर जन्म से हैं, ठीक है। ये किसी के कारण उत्पन्न नहीं हुए, किसी उद्दीपन के कारण ये उत्पन्न नहीं हुए हैं, ये क्या है, जन्म से हमारे अंदर विराजमान है, ठीक है। तो जो भाव हमारे अंदर जन्म से होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? स्थायी भाव कहते हैं। इनकी संख्या नौ है। आपको ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस ये समझना है कि वे चार तत्व कौन हैं जिनसे Hindi साहित्य में रस का निर्माण हुआ है। तो वे वे चार तत्व में पहला तत्व है बच्चों स्थायी भाव, ठीक है। फिर दूसरा क्या तत्व है? विभाव।
विभाव क्या होता है? स्थायी भाव को जागृत करने वाला तत्व। अब देखिए ये जो दूसरा तत्व है रस बनाने के लिए वो क्या है? विभाव है। विभाव क्या होता है? स्थायी भाव, अर्थात जो भाव हमारे अंदर है उसको जगाने के लिए क्या कौन वो तत्व क्या कहलाता है? विभाव कहलाता है। अर्थात अगर हम खुश हैं तो क्या हंसना, खुशी को हम लोग कैसे क्या कह सकते हैं? हंसना। दुख है तो रोना, तो ये क्या कहलाएंगे बच्चों? ये हमारे विभाव कहलाएंगे। उसके बाद विभाव के अंदर क्या है बच्चों? दो चीजें आती हैं। आलंबन, आलंबन क्या है? जिस चीज के कारण स्थायी भाव उत्पन्न हो, कोई चीज को देख के क्या हो, वो भाव जो है वो उत्पन्न हो, वे क्या हो सकता है? नायक नायिका। ठीक है, काव्य में नायक नायिका के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, उनको देख के, उनको पढ़ के, उनके द्वारा उनकी की हुई चीज़ों को पढ़ के हम लोग क्या फील करते हैं, उससे जो हमारे अंदर का जो भाव है जो बाहर आता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? आलंबन कहते हैं। यही हमारा विभाव है। वहीं पे उद्दीपन क्या है? स्थायी भाव को तीव्र करने वाला, उत्तेजित करने वाला, जो हमारे भाव है उसको और उत्तेजित। मान लीजिए कोई आप पंक्ति पढ़ रहे हैं, ठीक है, वो पंक्ति किससे भरा हुआ है? बहुत ही ज़्यादा वीर रस से भरा हुआ है, यानी उसको पढ़ के आपके अंदर क्या आ जाए, जोश पैदा हो जाए, ऐसी बातों का वर्णन हो, ठीक है, तो वो हमारा क्या कहता कहलाता है बच्चों? उद्दीपन। जैसे सौंदर्य, किसी की खूबसूरती को देख के, किसी की सौंदर्य, किसी सौंदर्य, किसी सौंदर्य वस्तु को देख के, सुंदर वस्तु को देख के हमारे अंदर क्या होता है? कोई आप फूल देखिए, उसको देख के आपको क्या फील होता है बच्चों? अंदर से खुशी फील होती है, अच्छा फील होता है। तो यही क्या कहलाता है हमारा उद्दीपन, स्थायी भाव को जागृत करे, तीव्र करे। ठीक, तो ये रस के तत्वों में दो तत्व हमने पढ़ाया, कौन सा? पहला स्थायी भाव, दूसरा विभाव। चलिए अब तीसरा देखते हैं क्या है बच्चों। तीसरा है अनुभव, एक्सपीरियंस। अनुभव क्या है? मन के भाव को व्यक्त करने वाली शारीरिक चेष्टाएं। शारीरिक चेष्टाएं मन के भाव को कैसे हम लोग करेंगे आप बताइए। मान लीजिए हम दुखी हैं, इमोजी समझिए, आज के टाइम में जो सोशल मीडिया है या आप, आप किसी को टेक्स्ट करते हो तो जो इमोजी है वो, जैसे आप ये समझिए, इस इमोजी को देख के आपको क्या फील हो रहा है, ठीक है, इसको देख के आपको क्या फील हो रहा है, इसको देख के आपको खुश रहने का भाव उत्पन्न हो रहा है, और इसे देख के क्या फील हो रहा है कि ये दुखी है। <coughs> सेम वैसे ही जब कभी आप ये देखिए कि आप ये चीज़ फील किए होगे जब आपका मूड अच्छा नहीं होता है, या आप कभी किसी, किसी से डांट खा के आए होते हो स्कूल में, टीचर्स, टीचर ने आपको किसी बात पे डांटा हुआ रहता है, तो आप घर पे आते हो तो आपका क्या होता है, आपका मन जो है वो आप, आप ऑटोमेटिक आपका जो फेस है उस क्या होता है, एक्सप्रेशन क्या होता है, आप हमेशा बुझे बुझे फील करोगे, अच्छा नहीं लगेगा। तो उसको देख के वो क्या है, आपको अच्छा नहीं लग रहा है ना, आप दुखी हैं तो उससे क्या होता है, वो एक्ट, अ, मतलब ऑटोमेटिक आपके जो, अ, पर्सनालिटी है उसमें दिखने लगती है। समझ में आ रहा है? वैसे ही जैसे ये, ये है, हम बहुत दुख, हम किसी को टेक्स्ट कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, आजकल टेक्स्ट चैटिंग का ज़माना है, हम किसी को मैसेज कर रहे हैं तो हम क्या करते हैं, यार हम बहुत, यार अच्छा नहीं लग रहा है, ये भेज दिया, और उसके साथ हम लोग अगर ये वाली इमो-, इमोजी भेजते हैं तो क्या लगता है सामने वाले को कि अच्छा ये सच में दुखी है। समझ में आया? तो ये इमोजी हुई, शारीरिक चेष्टाएं हुई, फिजिकल एक्टिविटी हुई, जिनसे ये फी-, ये प्रतीत हो कि आप क्या हैं, आप, आप किसी फीलिंग को वो कर रहे हो, प्रदर्शित कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें क्या कहलाएंगी बच्चों? अनुभव कहलाएंगी। ठीक है, दो प्रकार की होती हैं अनुभव। ठीक है, कैसे? कायिक, जानबूझकर की गई हरकतें, कुछ ऐसी हरकतें जो जानबूझकर की जाती हैं, जैसे आंख मारना, आंख मारना, सीटी बजाना। ठीक है, जब हमें कोई चीज़, जैसे आप मूवी थिएटर में जाते हो, आप हीरो की एंट्री होती है तो क्या होता है, आपको बहुत खुशी होती है, बहुत अच्छा लगता है, तो आप लोग क्या करते हो, सीटी बजाते हो अपने किसी पसंदीदा, अ, हीरो को देख के। तो ये क्या है, ये भी ये क्या है, शारीरिक चेष्टाएं हैं, अपने, अपने फीलिंग को, अपने मन को क्या करना, एक्सप्रेस करना, ठीक है, उसको दिखलाना, क्या है, सीटी बजाना। हम लोग कहते हैं ना बहुत खुश होते हैं, तो ये एक्टिविटी क्या है, क्या है ये कायिक, जानबूझकर की गई। ऐसा नहीं है कि ये, ये अपने से निकल गई सीटी, नहीं, इसको हम लोग करते हैं। ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा बच्चों, कायिक कहलाएगा। जैसे आंख मारना, जैसे मान लीजिए कोई दो दोस्त हैं, वो दूसरे तीसरे दोस्त की क्या कर रहा है, मजी ले रहा है, उस पर हंस रहा है, तो वो अपने दोस्त को इशारा करता है आंख मार करके, ये जो है नाटक है। ये एक्टिविटी क्या है, ये जानबूझकर की जाती है, अर्थात ये इस पे, इसमें क्या होता है, ऐसा कुछ नहीं है कि अपने आप जनरेट हो। ठीक, उसके बाद बी, दूसरा क्या है, सात्विक। अनुभाव में दो, <clears throat> दो प्रकार के भाव आते हैं, पहला कायिक, दूसरा सात्विक। सात्विक क्या है बच्चों, अपने आप होने वाली हरकतें, इनकी संख्या ये <clears throat> इनकी है, इनकी संख्या एवं, सॉरी ये एवं है, इनकी संख्या क्या है, आठ है। इनकी संख्या कितनी है बच्चों, आठ होती है। अब सात्विक भाव क्या है, जो अपने आप होती है। अब ये क्या है, आंख मारना, सीटी बजाना, ये अपने भाव, ये सब क्या है, फील, फीलिंग है जो जानबूझकर हम लोग करते हैं। लेकिन वहीं कुछ ऐसी एक्टिविटी होती, कुछ ऐसी फीलिंग होती जो अपने आप होती है, जैसे अपना सांसें तेज हो, हो जाना। जैसे आप कभी कोई, अ, बहुत बड़ा आश्चर्यजनक, अ, कोई बात सुन लीजिए या देख लीजिए, तो क्या होता है, आपका हाथ ऐसे ऐसे कांपने लगता है, और अगर आप डर रहे हो, आपको किसी सीन को देख के भय उत्पन्न हो रहा है, तो क्या होता है, सांसें तेज होने लगती हैं। तो ये आप जानबूझ के नहीं करते हो। जैसे कोई गलती हम कर दिए, मान लीजिए मेरे से कोई गलती हो गई और मेरी गलती पकड़ी गई, तो क्या होता है, मेरा हाथ ऐसे कांपने लगेगा, धड़कनें तेज हो जाएंगी। तो ये सारी एक्टिविटी, ये भाव ही है। ये क्या है, भाव ही है। तो ये भाव क्या है, ये क्या है, सात्विक है। ये अपने आ, आप उत्पन्न होती हैं, इन्हें जानबूझकर उत्पन्न नहीं किया जाता है। ये हरकतें जो हैं वो अपने आप होती हैं, कायिक की तरह नहीं कि वो जानबूझकर की जाएं। ठीक है। उसके बाद संचारी भाव, चौथा जो तत्व है रस में मिलाया जाता है वो क्या है, संचारी भाव। जो भाव मन में थोड़े समय के लिए हो, ठीक है, जैसे चिंता, कोई बात को लेके, जैसे परीक्षा में है, परीक्षा अब करीब आ रही है, उसको लेके आप लोग क्या करते हैं, चिंतित होते हैं, तो वो क्या है, थोड़े समय के लिए रहती है, उसके बाद वो चली गई। मतलब आप एग्जाम दे के आए, फिर वो टेंशन जो है वो वहीं पे ख़त्म हो गया। तो ऐसे भाव को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, संचारी भाव कहते हैं। तो रस जो है, Hindi साहित्य में रस कितने तत्वों से मिलके बनते हैं, चार। कौन कौन से, स्थायी भाव, विभाव, उसके बाद अनुभाव और संचारी भाव। ठीक है, ये आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में भी काम देगा, तो इसको अच्छे से आप पढ़ सकते हैं। ठीक, चलिए अब बात करते हैं रस तथा उसके स्थायी भाव को। एग्जाम में इससे एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछता है, पूछ देगा रस के स्थायी भाव बताइए। अर्थात जो <clears throat> करुण रस है, श्रृंगार रस है, इनका आप जो नौ रस में करुण श्रृंगार रस था ना, इनका स्थायी भाव बताइए, आपको पूछ देगा। क्वेश्चन ऐसे पूछता बच्चों कि करुण रस का स्थायी भाव क्या होगा, तो आपको याद कैसे करना है। अब नौ रस हैं, ठीक है, नौ रस हैं, नौ रस के स्थायी भाव भी होंगे, याद करना बहुत मुश्किल है, बिल्कुल भी नहीं। आइए याद करते हैं। करुण, देखिए एक बात याद रखिएगा, ये एक लाइन है यहाँ तक, ठीक है, ये दूसरी पंक्ति है यहाँ से यहाँ तक। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से ये स्टार्ट करेंगे, ये लाइन पढ़ेंगे और यहाँ पे एंड करेंगे, फिर ये यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ये पूरा पढ़ेंगे, फिर ये पढ़ेंगे। ठीक, चलिए देखिए कैसे पढ़ते हैं, आपको तुरंत याद हो जाएगा। चलिए देखिए क्या है, करुण हास्य श्रृंगार मिलकर, करुण हास्य श्रृंगार मिलकर वीर भयानक शांत बना, अद्भुत रौद्र विभत्स के कारण नौ रस का सम्मान बना। अब क्या है, नौ रस के नाम है इसमें, देखिए ये पहला रस, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठवां, ये सातवां, आठवां, नौवां, हो गए नौ रस।
ठीक है, यानी एक पंक्ति में क्या है, इस पंक्ति में पूरे नौ रस का नाम दिया है। इसको याद कैसे करेंगे देखिए, करुणा हास्य श्रृंगार मिलकर वीर भयानक शांत बना, अद्भुत रौद्र विभत्स के कारण नौ रस का सम्मान बना। ठीक, अब स्थायी भाव की ये तो बात रही रस की, ये बात रही रस की। अब बात करते हैं स्थायी भाव की। ठीक है, स्थायी भाव का कैसे याद करेंगे, इसको भी हम लोग गाने के थ्रू याद करेंगे। देखिए, शोक हास्य रति के उत्साह से भय भी निर्वेद बना, विस्मय क्रोध भी जुगुप्सा के रसों का स्थायी भाव बना। यानी इस लाइन में क्या है, इस लाइन में स्थायी भाव बताया जा रहा है। ऊपर की लाइन में नौ रस को वर्णन किया गया है और ये इस वाले लाइन में, इस वाली पंक्ति में क्या की जा रही है, उनके स्थायी भाव को बताया जा रहा है। अगर आप इसको याद कर लेंगे तो क्या होगा, आपको रस और उसके स्थायी भाव पता हो जाएंगे। चलिए फिर से पढ़ते हैं, फिर से पढ़ते हैं। करुण हास्य सिंगार मिलकर वीर भयानक शांत बना, अद्भुत रौद्र विभत्स के कारण नौ रस का सम्मान बना। शोक हास्य रति के उत्साह से भय भी निर्वेद बना, विस्मय क्रोध भी जुगुप्सा से रसों का स्थायी भाव बना। अब देखिए करुण रस का स्थायी भाव क्या है, इसको आप याद कर लेंगे, ठीक है, आप याद कर लेंगे तो आपके लिए आसानी होगी। करुण रस का स्थायी भाव क्या है बच्चों, शोक है। वहीं हास्य का, हास्य का हास है, श्रृंगार का रति है, ठीक, वीर का उत्साह है स्थायी भाव, भयानक का भय है, शांत का निर्वेद है, अद्भुत का विस्मय, रौद्र का क्रोध, <coughs> बीभत्स का जुगुप्सा। इसका एक और भाव, स्थायी भाव है जिसका नाम है घृणा। ठीक है, ये, ये रहे या घृणा रहे, बीभत्स का क्या है ये बच्चों, स्थायी भाव है। <coughs> के कारण ये देखिए यहाँ पे हो गया नौ रस हो गए उनके स्थायी भाव, नौ रस स्थायी भाव। समझ में आया बच्चों? देखिए कैसे कितना आसान है नौ रस व उसके स्थायी भाव को याद रखना। फिर से पढ़ते हैं हम लोग। करुण हास्य श्रृंगार मिलकर वीर भयानक शांत बना, अद्भुत रौद्र बीभत्स के कारण नौ रस का सम्मान बना, शोक हास्य रति के उत्साह से भय भी निर्वेद बना, विस्मय क्रोध भी जुगुप्सा के से रसों का स्थायी भाव बना। अगर आप इसको दो तीन बार पढ़ोगे आपको समझ में आ जाएगा। बहुत इजी है, बहुत ज़्यादा रटने की ज़रूरत नहीं है आपको। ठीक है, हम लोग भी ऐसे ही इसको याद किए थे। ये, ये जो पंक्ति है उसको क्या किए, पहले आप क्या करिएगा अपने नोटबुक पे क्या करिएगा, पहले ये और ये एक लाइन में लिख दीजिएगा, पूरा एक ऐसे लाइन में, ठीक। उसके बाद दूसरी लाइन से ये स्टार्ट करिएगा तो आपको पढ़ने में आसानी होगी। चूँकि ये छोटा है तो ये हम ऐसे नहीं लिख पाए हैं, आप अपने नोटबुक में ऐसे लिखेंगे तो आपको पढ़ने में भी आसानी रहेगी और पहचानने में भी आसानी रहेगी। ठीक है बच्चों, चलिए तो समझ में आया रस क्या है, उसके स्थायी भाव कौन-कौन से हैं। चलिए एक बार और देखते हैं, एक बार और देखते हैं कि रस, रस जो है उनके स्थायी भाव क्या है। तो देखिए श्रृंगार रस का क्या है बच्चों, श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति। अगर परीक्षा में पूछ दे श्रृंगार रस का स्थायी भाव बताइए तो आप क्या बताओगे, रति। क्या है सिंगा-, श्रृंगार रस का भाव, स्थायी भाव रति है। मतलब कोई, कोई काव्य है, ठीक है, स्थायी भाव क्या है, जो मन में भाव उत्पन्न हो। रस क्या है बच्चों, तत्व को मिला के बनता है। तो रति एक ऐसा भाव है जिसको मिलाने से क्या बन गया बच्चों, हमारा श्रृंगार रस बन गया। ठीक है, जैसे हम लोग कहते हैं ना एप्पल जूस, मैंगो जूस, तो वैसे ही मैंगो जूस में क्या होता है, हम लोग क्या करते हैं, मैंगो, मैंगो जूस को Hindi में क्या कहेंगे, आम का रस। आम का रस बनाने में हम लोग क्या डालते हैं, आम डालते हैं। वैसे ही श्रृंगार रस को बनाने में रति हम लोग उसमें मिक्स करते हैं, ठीक है, Hindi काव्य में। चलिए इससे आपको ज़्यादा और आसानी होगी। हास्य रस, हास्य रस को बनाने में क्या तत्व हम लोग मिलाएंगे, तो हास्य यानी हंसी को मिलाएंगे तो क्या, तो वो कौन सा रस बनेगा बच्चों, हास्य रस बनेगा। आई समझ में? वैसे ही करुण रस, करुण रस को बनाने के लिए हमें किन तत्वों की जरूरत होगी, शोक की। ठीक है, किसकी, शोक को अगर हम लोग मिलाएंगे किसी पंक्ति में तो वो कौन सा रस बनेगा, करुण रस बनेगा। वहीं पे रौद्र रस, रौद्र देख के क्या लग रहा है, रौद्र, क्रोध ना, रु-, रुद्र जो भगवान शिव हैं उनका रौद्र रूप क्या होता है, बहुत क्रोधित होता है ना। तो किसी पंक्ति में, किसी पंक्ति को क्या है, रौद्र रस में बनाने के लिए किस तत्व की जरूरत होगी, क्रोध की। वहीं वीर रस, कुछ वी-, वीर रस किसी को मोटिवेट करना, उत्साह भ-, देना, यानी आप उसको उत्साहित करोगे तभी ना वो क्या होगा, वीर बनेगा, अपने काम के प्रति वो और उत्तेजित होगा। तो वीर रस को बनाने के लिए किस तत्व की जरूरत होगी बच्चों, स्थायी भाव क्या है, उत्साह है। वहीं भयानक, भयानक रह, किसी चीज को देख के क्या हो रहा है, भय प-, उत्पन्न हो, तो जो भय है, भय तत्व को मिला के, ये देखिए यहाँ पे इसको आप भय भी कर लो, ठीक है, भय, भय मिला के क्या होगा बच्चों, भयानक रस जो है वो हमारा बन गया। जैसे कि <coughs> सेब के जूस में हम लोग सेब मिलाते हैं तो वो बन जाता है सेब का जूस, आम का, आम मिलाने से आम का जूस। वैसे ही किसी वाक्य में भय जैसी चीज़ों को मिला, भय, भय वाली बातों को मिलाते हैं तो कौन सा रस बन गया पंक्ति में, भयानक रस।
सातवां क्या? विभत विभत्स रस। बहुत ही थोड़ा आपको डिफिकल्ट लगेगा, लेकिन ऐसी पंक्ति जिनको देख के आपको घृणा उत्पन्न हो, किसी चीज को पढ़ के क्या हो, घृणा उत्पन्न हो, वो क्या कहलाएगा? हमारा विभत्स विभत्स रस कहलाएगा। ये रहे हमारे सात रस। आठवां रस क्या बच्चों? अद्भुत, अनोखा, आश्चर्य। ठीक है, अद्भुत, अनोखा, आश्चर्य। ये जो है ये यहाँ नहीं होगा, ये टाइपिंग एरर है, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पे भय होगा। विस्मय, वही हम आपको बताए थे जब विस्मय आदि बोधक पढ़ाए थे, अद्भुत आश्चर्य वाली चीजें, तो ये यहाँ पे है। ठीक है, तो क्या अद्भुत रस, अद्भुत रस बनाने के लिए किस तत्व की जरूरत होगी बच्चों? आश्चर्य, अनोखी, अनोखी चीजों, अनोखी तत्व को मिला के किसी पंक्ति को हम लोग क्या बनाएंगे? अद्भुत रस बनाएंगे। उसके बाद शांत रस। ठीक है, अब ये आठ रस किसके अनुसार थे? भरत मुनि के। Hindi साहित्य के अनुसार नौवां रस क्या है? शांत रस, निर्वेद, एकदम शांत, जिसको पढ़ के क्या हो, शांति मिले। ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा? शांत रस। अब ये जो दो रस है ये सूरदास के द्वारा दी गई है। क्या है ये पूछ, ये जो है ऐसे काउंट नहीं होता है, लेकिन आप इसको पढ़ सकते हैं, ये पंक्ति में रहते हैं। जैसे वात्सल्य, वात्सल्य यानी बचपना, स्नेह, ठीक है, स्नेह, प्यार, ऐसी पंक्ति, ऐसा काव्य जिसमें प्यार की, जैसे उस वाक्य को क्या पढ़ के क्या मिले, प्यार की अनुभूति हो, स्नेह हो, ये क्या कहलाएगा? वात्सल्य। छोटी बच्चों से जुड़ी हुई जो उनकी जो हरकतें होती हैं उनको, जैसे श्री कृष्ण की जो बाल लीलाएं हैं वो किस पे आधारित है बच्चों? वो वात्सल्य रस पे आधारित होती हैं, वो सारी पंक्ति, वो सारी कविताएं, सारे काव्य। क्या अब ये ग्यारहवां क्या है? भक्ति रस। भक्ति रस, भक्ति रस कैसे बनता है? अनुराग से। ठीक है, भगवान को अपने आप, ऐसे काव्य जिसमें हम क्या करते हैं, अपना हर कुछ भगवान को सौंप देते हैं, ऐसे काव्य को पढ़ के जो फील होता है, जो अनुभव होता है, उसको हम लोग क्या कहेंगे बच्चों? भक्ति रस कहेंगे। आया समझ में? तो ये रहे हमारे ग्यारह ग्यारहवें रस। कौन समझ में आ गया कौन कौन से हैं? स्थायी भाव भी हम लोग इसको पढ़ा दिए, ट्रिक जो है वो भी आपको बता दिए कैसे याद करना है। चलिए अब देखते हैं श्रृंगार रस होता क्या है, उसकी परिभाषा देखते हैं। क्या है श्रृंगार रस? इसके अंतर्गत नायक और नायिका, नायक कोई नाटक में आप देखते हो जिसे वर्णन किया जाता है ना, या कोई कविता है, दो लोगों के माध्यम से ही की जाती है, दो लोगों को मेन एलिमेंट बनाया जाता है कि हाँ इन्हीं के इर्द गिर्द जो है वो कविताएं या कहानियां जो हैं वो घूमती हैं। ठीक है, तो क्या कह रहा है, इसके अंतर्गत नायक और नायिका के मन में प्रेम का भाव उत्पन्न होता है। कोई काव्य है जिसमें ये फील हो, ये भाव उत्पन्न हो, प्रेम का, प्यार का क्या हो, भाव उत्पन्न होता है, उसको, उस काव्य को क्या कहेंगे, उस काव्य में कौन सा रस है, श्रृंगार रस है। इसका स्थायी भाव रति या प्रेम होता है। श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति या प्रेम होता है। इसमें नायक नायिका के बीच प्रेम का, मन में प्रेम का भाव उत्पन्न होता है। ठीक है, उसके बाद श्रृंगार रस को क्या कहते हैं, रसराज, रसों का राजा। जैसे फलों का राजा आम है, वैसे रसों का राजा श्रृंगार रस है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, रसराज भी कहा जाता है। किसको, श्रृंगार रस को कहा जाता है। ठीक है, अब ट्रिक क्या है, आप इसको याद कैसे करेंगे किसी पंक्ति को देख के, ठीक है, आ, उसको आप लोग पहचानेंगे कैसे ये श्रृंगार रस है, क्योंकि परीक्षा में तो बहुत लंबे लंबे पंक्ति तो पढ़ी नहीं जाएगी, टाइम आपके पास रहेगा नहीं, तो आप पहचानोगे कैसे कि ये श्रृंगार रस है। तो उसके लिए एक ट्रिक है बच्चों, देखिए, जब पंक्ति में सौंदर्य, सुंदर वन, वसंत ऋतु, प्राकृतिक क्या है, इन सबको देख के क्या होता है, मन में प्रेम जागृत होती है। किसी सुंदर सुंदर स्त्री को देख के, सुंदर पुरुष को देख के क्या होता है, स्नेह फील होता है। वहीं सुंदर वन, ठीक है, कोई जंगल है बहुत सुंदर, कोई कहीं हम लोग घूमने गए, ठीक है, कहीं हम लोग घूमने गए अच्छी जगह पे, जिसका दृश्य देख के आपको क्या लगे, अच्छा फील हो, प्रेम फील हो, प्यार लगे, उस जगह से आपको प्यार हो, तो वो क्या कहलाएगा। उस चीज़ को अगर आप लोग वर्णित करते हो कविता में के द्वारा, तो उसमें कौन सा रस मिला रहेगा बच्चों, उसमें श्रृंगार रस मिला रहेगा। वसंत ऋतु की बात की जाए जिन पंक्ति, पंक्ति में प्राकृतिक, प्राकृतिक मतलब प्रकृति से जुड़ी हुई चीज़ों की अगर वर्णन की गई है किसी कविता में, किसी पंक्ति में, किसी काव्य में, तो वो क्या कहलाएगा, उसमें कौन सा रस होगा, श्रृंगार रस होगा। ठीक है, या अर्थात श्रृंगार रस को पहचानने के लिए हम लोग क्या देखेंगे, श्रृंगार रस में किसका किसका वर्णन रहेगा बच्चों, सौंदर्य से जुड़ी हुई चीज़ों का, सुंदर वन, वसंत ऋतु, प्राकृतिक इत्यादि, यानी इन सुंदर सुंदर चीज़ों का जब किसी वाक्य में वर्णन होता है तो कौन सा रस कहलाएगा, श्रृंगार रस कहलाएगा। श्रृंगार रस दो हैं, संयोग मतलब मिलन, ठीक है, ऐसी पंक्ति जिसमें नायक नायिका के मिलन का वर्णन हो, यानी वो एक साथ हो और उनकी उनकी बातों को, उनकी चीज़ों को क्या किया जाए, वर्णन किया जाए, वे क्या कहलाएंगे, संयोग श्रृंगार रस कहलाएंगे। अब देखते हैं कैसे पंक्ति देखिए, कैसे पहचानते कैसे हैं ये श्रृंगार रस है, आइए देखते हैं। बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सोह करे बोहनी हंसे दने कहे नाती जाए। ये किसकी पंक्ति बच्चों, ये है बिहारी दास की। ये किसकी है, बिहारी दास की। ठीक है, ठीक, बिहारी कवि बिहारी दास जो हैं इस पंक्ति के द्वारा, इस काव्य के द्वारा आपको ये बतला रहे हैं, ये वर्णन कर रहे हैं। किसका वर्णन कर रहे हैं? गोपी, गोपियों का और श्री कृष्ण की लीलाओं का। ठीक है, तो कवि क्या कह रहे हैं बच्चों? बतरस लालच लाल की, बतरस अर्थात बातों का रस, बतरस लालच लाल की, लाल किसको क्या, किसको संबोधित कर रहे हैं? श्री कृष्ण को। अर्थात श्री कृष्ण के बातों का रस को के लालच के कारण जो है गोपियां उनकी मुरली छिपा दी हैं। अर्थात श्री कृष्ण से वार्तालाप करने के लिए जो गोपियां हैं वो उनकी मुरली छुपा दी हैं, लुकाए, मुरली धरी लुकाए, छिपा दी हैं। तो करे भोहिन हंसे दने कहे नाती जाए। एक ओर वह श्री कृष्ण से कह रही हैं कि जो मुरली है वो उनके पास नहीं है, और दूसरी तरफ अपनी भौओं को उठा के खुशी खुशी ये उनको संदेश दे रही हैं कि जो मुरली है वो उनके पास ही है। जब श्री कृष्ण उनसे मुरली मांगते हैं तो वो कह, वो ना, उनको कहती है नाती जाए, अर्थात मना कर देती है मुरली देने से। कितना अच्छा वर्णन है, देखिए कितना अच्छा बिहारी जी वर्णन कर रहे हैं कि जो गोपियां हैं वो श्री कृष्ण के साथ कैसी लीलाएं खेल रही हैं बच्चों, कि वो उनसे बा, उनकी बातों में इतना रस है श्री कृष्ण से के कि जो गोपियां हैं उनसे वार्तालाप करने के लिए इतनी उत्साहित हैं कि वे उनकी मुरली क्या करती हैं, छिपा देती हैं, और जब श्री कृष्ण उनसे मुरली मांगते हैं तो वो देने से मना कर देती हैं और ये कहती हैं कि मुरली उनके पास नहीं है, जबकि मुरली उनके पास रहती है। कितना अच्छा, क्या हो रहा है, प्रेम हो रहा है, उसको पढ़ के क्या लग रहा है, अच्छा फील हो रहा है। तो ये क्या कहलाएगा बच्चों, श्रृंगार रस है। इसमें क्या संयोग, ऐसा नहीं ना किसी के मिल बिछड़ने का मिलन हो रहा है ना, कि ये आपस में जो गोपियां हैं, श्री कृष्ण हैं, ये सब क्या आपस में लीलाएं कर रहे हैं, एक साथ है वहाँ पे। तो ये क्या होगा, श्रृंगार रस। वहीं पे ये पहला क्या था, संयोग, मिलन का वर्णन है। दूसरा क्या है, वियोग। जिस पंक्ति में जुदाई का वर्णन हो, ऐसा ना हो, ऐसा नहीं है कि बस संयोग ही है वही श्रृंगार रस प्रेम होगा। प्रेम में मिलना बिछड़ना दोनों ही होता है, ये आपको पता है। तो किसी किसी श्रृंगार रस में ज़रूरी नहीं है कि नायक नायिका का प्रेम का वर्णन हो, उनके वियोग का, उनके दूर जाने का भी वर्णन होता है, क्योंकि यही है प्रेम का, यही पहलू है बच्चों, मिलना और मिलना और <coughs> मिलना और बिछड़ना। ठीक है, इससे आप समझिए मिलना।
बिछड़ना। ऐसा नहीं है संयोग बस मिलना ही प्रेम है, बिछड़ना भी क्या है? प्रेम है, श्रृंगार रस के अंतर्गत आएगा। देखिए कैसे, निस दिन बरसत नयन हमारे, सदा रहित पावस ऋतु हम पै तब पै जबते श्याम सिधारे। निस दिन बरसत नयन हमारे, पहले ये समझिए ये पंक्ति किसकी है बच्चों? ये है हमारे राष्ट्र कवि सूरदास की। किसकी बच्चों? सूरदास द्वारा द्वारा लिखा गया है क्या ये ये पंक्ति, ठीक है। इसमें भी श्री कृष्ण के बारे में बोला गया है। एक बात याद रखिएगा, बिहारी, मीरा, सूरदास ये ऐसे कवि हैं जिनके काव्य में अधिकतर जो नायक हो हैं वो श्री कृष्ण हैं और ना, नायिका जो है वो राधा या गोपी को बनाया, गोपियों को बनाया गया है, ठीक है। तो इस पंक्ति में सूरदास जी क्या कह रहे बच्चों? सूरदास जी, सॉरी, सूरदास जी कह रहे हैं निस दिन बरसत नयन हमारे, अर्थात ये यहाँ पे ये वर्णन है कि जो गोपियां हैं, जो आप उद्धव उद्धव की कहानी सुने होंगे, जब द्वार जब वहाँ से द्वारका से श्री कृष्ण उद्धव उद्धव से को भेजते हैं कि जाओ वृंदावन देखो वहाँ पे गोपियाँ कैसी हैं, उनके हाल का वर्णन करके आओ। तो ये जो है ये गोपियाँ जब मिलती हैं, किसे उद्धव से मिलती हैं, तो ये वर्णन करती इसी इसी वार्तालाप का प्रसंग है। तो क्या है, गोपियाँ क्या कह रही हैं? निसदिन बरसत नयन हमारे, हर दिन मेरे आंखों से वर्षा हो रही है, सदा रहित पावस ऋतु हम पे जब ते श्याम, जब से श्याम गए हैं, जब से श्री कृष्ण हमको छोड़ के गए हैं, हम पर वर्षा ऋतु हमारे ऊपर सदैव हमेशा वर्षा ऋतु रह रही है। अर्थात ऐसा कोई दिन नहीं है जिस दिन हमारे आंखों से वर्षा, अर्थात आंसू जो है यहाँ पे आंसू ना कहना इसलिए क्योंकि आंसू जो है वो छोटा हो जाएगा जिस हिसाब से उनका वियोग है, गोपियों का वियोग है श्री कृष्ण के लिए। वर आप देखिए ये क्या है, अतिशयोक्तिपूर्ण बात है, आंखों से वर्षा होना अर्थात फूट फूट कर रोना, ठीक है। तो गोपियां क्या कह रही हैं उद्धव से कि जब से श्याम हमें छोड़ के गए हैं तब से हमारे ऊपर वर्षा ऋतु सदा है, अर्थात ऐसा कोई दिन नहीं है जिस दिन हमारे आंखों से वर्षा ना हो या हम रोए ना हो श्री कृष्ण के वियोग में। तो क्या हो रहा है इसमें, नायक नायिका का प्रेम ही है। वो क्या हो रहा है, जो नायक है जो श्री कृष्ण है वो गोपियों से दूर चले गए हैं, तो इसमें क्या हो रहा है, उनके दूर जाने का वर्णन हो रहा है। कितना अच्छा है, किसी पंक्ति को पढ़िए कितना आनंद आता है पढ़ने में। तो यही क्या कहलाता है बच्चों, रस कहलाता है। शायद आपको ये क्लास मज़ेदार लगी होगी। बाकी के जो रस हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, आज बहुत टाइम हो गया है, तब तक इसको आप लोग रिवीजन करिए। नेक्स्ट क्लास में हम लोग बाकी के रसों को देखेंगे, उस, उसको समझेंगे क्या है, ठीक है। तब तक मिल, तब तक आप अपना पढ़ाई करिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।